नमस्कार, स्वागत है आपका Meenakshi's Kitchen में। आज मैं शेयर कर रही हूँ करेले की सब्ज़ी की रेसिपी, जो खाने में बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी, जिसे हम बनाने वाले हैं आलू के साथ। तो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं करेले। करेले को मैंने अच्छे से धो लिया है। इसकी बाहर की स्किन अब बाद में यूज़ करने वाले हैं, तो इसे अच्छे से आप धो लें। करेले को आप नाइफ से या फिर पीलर से बहुत इजीली पील कर सकते हैं। करेले को ये देखिए मैंने छील लिया है। मैंने यहाँ पर करीबन 250 ग्राम करेले लिए हैं। करेले को छीलने के बाद जो ये छिलके हैं इसे हमें फेंकना नहीं है, इसे हम सुखा लेंगे। इसको सुखाकर डायबिटीज़ की बहुत ही इफ़ेक्टिव दवाई बन सकती है। करेले को छीलने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर एक करेला ले लूँगी। इसका ये ऊपर वाला और नीचे वाला पार्ट मैं हटा दूँगी। अब करेले को हम दो पार्ट्स में कट कर लेंगे। अब इसके भी हम दो पार्ट बना लेंगे। अगर इसमें मोटे मोटे सीड्स हैं तो इसको हम हटा देंगे। ज़्यादा मोटे सीड्स नहीं हैं फिर भी मैं इसको हटा दूंगी। सीड्स को हटाने के बाद इस लंबे वाले पीस को हम दो पार्ट्स में कट कर लेंगे। इस तरीके से एक करेले के मैंने आठ पीस यहाँ पर बना लिए। सारे ही करेले इस तरीके से आप कट करके तैयार कर लें। करेले हमारे कट हो गए। अब मैं इसे डाल दूंगी एक बड़े बोल में। अब इन करेलों को हमें नमक लगाकर रखना है करीबन आधे घंटे के लिए, ताकि सारा कड़वापन इसका निकल जाए। नमक लगाकर रखेंगे इससे आप तो सारा कड़वा पानी इसका निकल जाएगा और करेले हमारे कम कड़वे हो जाएंगे। इस तरीके से नमक लगाकर इसको आप छोड़ दें। कुछ देर के लिए मैं छोड़ देती हूँ उसको, तब तक मैं और तैयारियाँ कर लेती हूँ। तो इस करेले की सब्ज़ी में मैं ऐड करने वाली हूँ आलू। तो मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए और इसको मैंने छील लिया है। मैंने यहाँ पर कच्चे आलू ही लिए हैं। अब इस आलू को भी हम छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। पहले एक आलू के हम दो पार्ट्स इस तरीके से कट कर लेंगे। अब इसके भी हम दो पार्ट बना लेंगे और इसको छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे। जैसे कि हमने करेलों को छोटे पीसेस में कट किया, उस तरीके से ही आलू को अभी हम कट कर लेंगे। सारा आलू इसी तरीके से मैं कट कर लेती हूँ। आलू को आप पहले से ही कट करके ना रखें, नहीं तो वो काले भी पड़ सकते हैं। आलू हमारे कट हो गए। कट करने के बाद आप चाहे तो एक बार फिर से इसको धो सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर ले लिए दो बड़े साइज़ के प्याज। प्याज को मैंने इस तरीके से लेंथ वाइज कट कर लिया है। अब करेलों को रखे हुए भी काफ़ी देर हो गई है। करेलों ने अपना कड़वा पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। कुछ देर रखने के बाद मैं इसको एक दो बारी फिर से धो लूँगी, उसके बाद मैं इसे यूज़ करूँगी। अब मैंने यहाँ पर पैन में डाल दिया थोड़ा सा ऑयल। अब मैंने इसमें डाल दिए आलू जो हमने कट करके रखे थे। आलू को हम शैलो फ्राई कर लेंगे। आलू को हमें इतना पकाना है जैसे कि 90% तक कुक हो जाए। तो इस तरीके से आलू को बीच बीच में चलाते हुए अच्छे से पकने तक आप फ्राई कर लें। तो ये देखिए आलू मेरे पक गए हैं अच्छे से। एक आलू को मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए आलू हमारे अच्छे से पक गए हैं। अब इन आलू को मैं ऑयल में से निकाल दूँगी।
इस तरीके से आलू और Karele की सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। जो Karele नहीं खाता उसे भी ये ज़रूर पसंद आने वाली है और जो Karele ना खाए वो आलू तो खा ही सकता है। अब इसी बचे हुए ऑयल में मैंने डाल दिए ये Karele. अब इन करेलों को भी हम 90% तक कुक होने तक फ्राई कर लेंगे और इस तरीके से इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हर तरफ से ये बराबर फ्राई हो जाएं। तो ये देखिए Karele हमारे हल्के हल्के क्रिस्प भी हो गए हैं और अच्छे से ये पक भी गए हैं। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। चाहे तो इन फ्राई किए हुए करेलों के ऊपर आप ऐसे ही सूखा मसाला डालकर भी खा सकते हैं, तब भी खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इन करेलों को भी मैंने आलू वाली प्लेट में ही निकाल दिया है। इन दोनों को ही हम बाद में यूज़ करने वाले हैं। अब थोड़ा सा ऑयल मैंने इसमें से कम कर दिया और थोड़ी सी मैंने इसमें ऐड कर दी हींग। अब मैंने इसमें ऐड कर दिए प्याज जो हमने कट करके रखे थे। प्याज को हमें हल्का हल्का भूनना है, प्याज को हमें ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है। प्याज को इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से आप प्याज को भून लें। इस सब्जी में मैंने अदरक और लहसुन यूज़ नहीं की है। आप चाहें तो अगर आपको लहसुन और अदरक पसंद है तो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए ये प्याज हमारा भुनने ही वाला है। जब प्याज इस तरीके से अच्छे से भुन जाए तब इसमें ऐड कर देंगे मसाले। मैंने इसमें ऐड कर दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच ऐड करेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले जो भी इसमें आप ऐड कर रहे हैं आलू और Karele के हिसाब से भी इसमें प्याज में डाल दें। मिक्स करने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिए फ्राई किए हुए Karele और आलू। अब इसको फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम ढक्कन लगाकर पकाएंगे स्लो हीट पे करीबन पाँच से सात मिनट के लिए। जैसे कि हमने आलू और करेलों को पहले से ही पका लिया था, बस इसे हमें प्याज के साथ ही पकाना है। कुछ देर बाद मैं सब्जी को चेक कर रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी बहुत थोड़ा सा गरम मसाला, एक चम्मच ऐड कर देंगे इसमें अमचूर पाउडर। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ। सौंफ का बहुत ही बढ़िया टेस्ट इसमें आता है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई। आपको इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस सब्जी को आप सर्व कीजिए चपाती, पराठे, चावल किसी के साथ भी इसे आप खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। जिसे Karele पसंद ना हो उसे भी ये ज़रूर पसंद आने वाली है। तो तैयार है हमारी आलू और Karele की sabzi। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।